हाँ जी। <clears throat> चलो जी स्टार्ट करें chapter. Good morning, good morning, good morning, good morning to all of you. Chapter का नाम लिखो, नया चैप्टर, एक बहुत मुश्किल चैप्टर जो है वो हमने ख़त्म कर दिया। और सर चैप्टर का नाम क्या है? चैप्टर का नाम लिखोगे chapter number 2, interest rate risk management, interest rate risk management. अगर मैं कहूँ इसको हम I R R M इस नाम से पुकारेंगे। जब भी थोड़ा भी दिक्कत होगा ना सर, अ, इस चैप्टर में डाउट है तो पूरा नाम लेने की जरूरत नहीं, interest rate risk management I R R M, ठीक है। और एक चैप्टर रिस्क मैनेजमेंट, वो अलग है, ये अलग है, ठीक है। और मैंने आपको कल भी बताया था कि ये किसका पार्ट है, ये डेरिवेटिव का पार्ट है। तो सर डेरिवेटिव्स जो है उसमें हमने ऑप्शन और फ्यूचर पढ़ा, इसमें भी हम ऑप्शन और फ्यूचर ही पढ़ने वाले, कुछ अलग काम नहीं करने वाले। एक रफली बोलता हूँ, आज मार्केट में रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना चल रहा है? सर वो तो अलग-अलग बैंक का अलग-अलग है, फिर भी एक मन से बोल रहा हूँ, रेट ऑफ इंटरेस्ट मान लो, मान लो मार्केट में 8% चल रहा है, 8% चल रहा है। आज से एक साल बाद कोई शक की नहीं कि आरबीआई रेपो चेंज करता है, रिवर्स रेपो चेंज करता है, तो उसकी वजह से रेट ऑफ इंटरेस्ट पे फर्क पड़ता है, हाँ कि नहीं? हाँ, ठीक है। तो मैं आपसे एक बात बोल रहा हूं कि बताओ एक साल बाद रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या होगा, रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या होगा, बढ़ेगा कि कम होगा? अलग-अलग लोग हो सकते हैं, कोई एक पर्सन होगा जिसको लग रहा होगा कि रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ेगा और कोई एक होगा जिसको लग रहा है कि एक साल बाद कम होगा। क्या इस पे भी बैटिंग की जा सकती है? यस, इस पर भी बैटिंग की जा सकती है।
तो सर अभी तक आप शेयर्स पे बैटिंग करवा रहे थे, अभी तक आप कमोडिटी पे बैटिंग करवा रहे थे, गोल्ड वगैरह, अब आप कह रहे हो कि रेट ऑफ इंटरेस्ट पे भी शर्त लगा सकते हैं। हाँ ना सर, यही तो काम की बात है। और इसको लग रहा है कि बढ़ेगा, इसको लग रहा है कम होगा, लगा लिया इन दोनों ने शर्त कि रेट ऑफ इंटरेस्ट आठ परसेंट से कम ज्यादा होगा। और ठीक एक साल बाद रेट ऑफ इंटरेस्ट हो गया नौ परसेंट। बोलो कौन जीता? सर ये जीत गया। कितने परसेंट से जीत गया? एक परसेंट से जीत गया। तो सर सोच के बताओ अब, ये पर्सन इसको क्या देगा? एक परसेंट। सर एक परसेंट देगा, एक परसेंट अजीब सा नहीं लग रहा? एक परसेंट मतलब क्या देगा सर? कुछ रुपया पैसा दे तो बात समझ में आता है। ये इसको देगा एक परसेंट, ये क्या तरीका हुआ बेटे? कुछ ना कुछ तो, कुछ अमाउंट तो चाहिए। तो बोले ठीक है, एक नोशनल प्रिंसिपल ले लेते हैं। नोशनल प्रिंसिपल, कुछ प्रिंसिपल अमाउंट चाहिए ना, तो नोशनल प्रिंसिपल हो गया पांच लाख रुपए। इन्होंने कहा चलो मान लो कि प्रिंसिपल अमाउंट है पांच लाख रुपए। अब कौन जीता? ये जीता। कितने परसेंट से? एक परसेंट से, एक परसेंट से जीत गया। तो ये पर्सन इसको देगा एक परसेंट, किसका? पांच लाख का। पांच लाख का एक परसेंट कितना होता? पांच लाख का एक परसेंट सर, पांच लाख का एक परसेंट पांच हजार रुपए, तो ये इसको पांच हजार रुपए दे देगा। ये नोशनल प्रिंसिपल पांच लाख भी हो सकता है, पचास लाख भी हो सकता है। कोई किसी को पांच लाख या पचास लाख नहीं दे रहा है, बस ये शर्त लगा रहा है। और एक प्रिंसिपल ले ली, कुछ भी ले लो, यहाँ, यहाँ तो कोई फर्क नहीं पड़ता ना, कोई इसका लेन देन थोड़ी ना हो रहा है प्रिंसिपल का। सर अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट आठ परसेंट नहीं हुआ, अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट मान लो सात परसेंट हुआ, तो सोचो कौन जीता? सर ये जीता। अब ये इसको देगा एक percent. This is forward contract और कुछ नहीं है, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट। और सर ये स्टॉक एक्सचेंज के भी थ्रू होता है कि यस, स्टॉक एक्सचेंज के थ्रू भी हो सकता है। इसको बोलते हैं future contract on rate of interest. बस इतना ही आता है। हालांकि फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट है नहीं, इंटरेस्ट रेट फ्यूचर एक आध क्वेश्चन है वो गलती से डाल दिया इंस्टीट्यूट ने। हमारे बुक में अधिकतर फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट ही है, ठीक है। तो सर हम लोग यहाँ ये पढ़ने वाले हैं, मतलब सर हम डेरिवेटिव ही पढ़ने वाले हैं, हाँ बस, पर डेरिवेटिव जो करने वाले हैं अब वो स्टॉक पे नहीं करने वाले, वो निफ्टी सेंसेक्स पे भी नहीं करने वाले, बिल्कुल सही, वो हम कमोडिटी पे भी नहीं करने वाले, वो हम रेट ऑफ इंटरेस्ट पे करने वाले। यस, इसलिए इसका नाम है इंटरेस्ट रेट रिस्क मैनेजमेंट। ठीक है, यहाँ तक ठीक है सर, थोड़ी बहुत बात समझ में आई है, लेकिन अभी भी थोड़ा सा दिक्कत है। क्या चीज का दिक्कत है बच्चों? सर नाम है interest rate risk manage, risk management. आप तो रिस्क दिलवा रहे हो, जबरदस्ती सट्टा लगवा रहे हो, बैटिंग करवा रहे हो, लॉटरी लगवा रहे हो, गलत बात है ये। आप तो रिस्क को कैसे मैनेजमेंट करें ये बताओ ना सर। चलो उस मैटर पे भी बात कर लेते हैं।
एक बात बताओ, अगर हम बॉन्ड्स वगैरह खरीदते, अगर हम शेयर्स खरीदते तो रिस्क रहता है कि नहीं रहता? रहता है सर रिस्क, ठीक है, रिस्क रहता है। शेयर्स खरीदेंगे तो बदले में पता नहीं शेयर का प्राइस क्या जाने वाला है, एक तो ये। दूसरा सर हमें इस बात का डर है डिविडेंड मिलेगा कि नहीं मिलेगा, मतलब सर शेयर मार्केट में तो रिस्क है, इसमें कोई शक की बात नहीं। अगर आप बॉन्ड्स खरीदते हो तो उसमें अगर आप सोच के देखना आराम से, मुझे भी जल्दी नहीं है, आपको भी जल्दी नहीं, सर हमें जल्दी है तो फिर कुछ कर नहीं सकते। अगर आप बॉन्ड्स खरीदते हो, बॉन्ड्स, तो बॉन्ड्स जब आप खरीद रहे हो, मान लो आपने बॉन्ड्स खरीदा, सर कितने का बॉन्ड्स खरीदा? एक हज़ार का, और गवर्नमेंट ने या पब्लिक ने कहा कि आपको नौ परसेंट इंटरेस्ट मिलेगा, गवर्नमेंट ने कहा, गवर्नमेंट बॉन्ड्स खरीदा, ठीक है, तो सर इसमें कोई शक नहीं है कि आपको हर साल नाइन्टी रुपीज़ इंटरेस्ट मिलेगा, और जो बॉन्ड्स है उसकी लाइफ है पाँच साल। अब बताओ कि इसमें रिस्क है कि नहीं है। और मैं सुनो, मैं बोल भी रहा हूं गवर्नमेंट बॉन्ड्स खरीदा भाई, आपको इंटरेस्ट मिलेगा ही मिलेगा, मैं ये भी बता रहा हूं, डिफॉल्ट नहीं होगा, आपको नब्बे रुपए मिलेगा। डिफॉल्ट हो सकता है अगर आप कंपनी से बॉन्ड्स खरीदते हो तो हो सकता है कंपनी बंद हो जाए, रिस्क तो वहां भी है, सवाल है उसको मैनेज ही नहीं कर सकते, कंपनी बंद हो जाए, चलो यार इससे बचते, कैसे बचोगे भैया, कंपनी बंद हो, वो पोर्टफोलियो में सिखाऊंगा, उसका भी सिखाऊंगा पोर्टफोलियो में। अभी यहां की बात कीजिए, आपने गवर्नमेंट के बॉन्ड्स खरीदे, एक हजार रुपए का एक बॉन्ड्स, नौ परसेंट आपको इंटरेस्ट मिलेगा हर साल, हर साल नब्बे रुपए मिलेगा, चुक नहीं सकता, कोई डिफॉल्ट रिस्क नहीं है, कोई डिफॉल्ट नहीं होगा। तो अब बताओ, अब किसी भी टाइप का रिस्क है कि नहीं? कि रिस्क सोचो सर, रिस्क कैसे यार, समझ में नहीं आ रहा, हमें तो हर साल नब्बे रुपए मिलेगा और लास्ट में हमको एक हजार रुपये मिल जाएगा, कहाँ का रिस्क? रिस्क है बेटे, है। कैसे है? आप खरीदा है आपने और आपको नौ परसेंट मिलेगा, और ये एग्रीमेंट हो गया, कॉन्ट्रैक्ट हो गया और बॉन्ड्स इश्यू हो चुके हैं और कंपनी या गवर्नमेंट बहुत खुश है कि चलो भाई हमको अब नब्बे रुपए देना है, आप भी खुश है नब्बे रुपए मिल रहा है, क्योंकि उस समय मार्केट में रेट नाइन परसेंट चल ही रहा था। एक साल बाद क्या हुआ? एक साल बाद रेट ऑफ इंटरेस्ट बारह परसेंट हो गया, बारह परसेंट मार्केट में बारह परसेंट हो गया। और आपने कितने में खरीदा? सर हमने तो नौ परसेंट। आप जा रहे हो कंपनी के पास, कंपनी कंपनी मजा नहीं आ रहा, हमको नौ क्यों दे रहे हो, मार्केट में तो बारह हो गया। तो बोले जब आपने एग्रीमेंट किया था एक साल पहले वो तब तो नौ परसेंट था, हाँ बोले नौ परसेंट, तब आप तैयार हो गए थे, तब आप इसके लिए भी तैयार हो गए थे कि हमको पाँच साल तक इंटरेस्ट नौ परसेंट चाहिए, बोले हाँ तैयार हो गए थे। बोले अब अगर बारह परसेंट हो गया तो मेरा प्रॉब्लम नहीं, वो आपका प्रॉब्लम है।
बोले सारी दुनिया मेरे दोस्त भाई तो बारह परसेंट कमा रहा है और मुझे तो सिर्फ नौ परसेंट मिल रहा है, ये तो गलत है ना। बोले गलत है तो क्या आप खुद ही फंसे? तो बोले फिर ठीक है मैं ये बॉन्ड्स बेच दूंगा। बोले बेच दो, किसके पास बेचोगे? मेरे दोस्त है मैं उनको बेचूंगा। मैं गया किसी दोस्त के पास, मैंने कहा ये बॉन्ड्स ले लो। बोले इंटरेस्ट कितना मिलेगा इस पे? मैंने कहा इंटरेस्ट तो नौ परसेंट मिलेगा। बोले हमको नहीं खरीदना भाई, हम क्यों खरीदे, हम ऐसा बॉन्ड्स ना खरीदे जिसपे बारह परसेंट इंटरेस्ट मिल रहा है। बात समझो। और अगर सामने वाला खरीदेगा तो वो एक हजार में नहीं खरीदेगा, वो कहेगा एक हजार महंगा सस्ता देना पड़ेगा। It means क्या आपको नौ परसेंट मिले और मिलता रहे तो भी क्या आपको रिस्क है? है कहीं मार्केट में रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ ना जाए, ये भी रिस्क है। हालांकि इसके लिए एक बड़ा टॉपिक करने वाले हैं जिसका नाम है bonds valuation, bonds, bond valuation, security valuation बोलेंगे हम लोग। पर इस रिस्क से बचा जा सकता है क्या? हाँ, कुछ ऐसा जुगाड़ कर लूं, चाहे वो इंटरेस्ट रेट स्वैप क्यों ना हो, स्वैप करवाऊंगा, कुछ ऐसा करूं कि सर इससे मैं बच जाऊं, ना तो मुझे बॉन्ड्स बेचना पड़े, ना तो बॉन्ड्स बेचना पड़े और ना तो किसी और मैं ऐसा कुछ करूं कि मुझे बच सकता हूं इस रिस्क से। दिख रहा है कि मेरा तीन परसेंट का नुकसान है, हालांकि वो डायरेक्टली दिख रहा है कि नाइन, नाइन परसेंट मिल रहा है, पर आपको पता ही नहीं चला और आपको तीन परसेंट का लॉस हो रहा है। तो क्या उससे बचने के लिए मैं काम करवाऊंगा? यस, उसका नाम है interest risk, interest rate risk man, risk management. अच्छा सर, ऐसा भी तो हो सकता है। यस, कंपनी ने जब बॉन्ड्स इश्यू की उस समय रेट कितना था? नाइन परसेंट। ठीक एक दो साल बाद रेट जो है, रेट वो सात परसेंट हो गया। ऐसा भी तो हो सकता है ना। और सात परसेंट मार्केट में सात परसेंट हो गया, पर राम को तो नौ परसेंट मिल रहा है। राम की खुशी का तो ठिकाना नहीं। बोले अच्छा अच्छा हुआ भाई, मैंने पहले बॉन्ड्स खरीद लिया था, मुझको तो नौ मिल रहा है, बाकी लोगों को तो सात ही मिल रहा है। उसमें राम को अब टेंशन नहीं, लेकिन टेंशन किसको है सर? टेंशन किसको है बताओ? टेंशन है कंपनी को। कंपनी को किस बात का टेंशन? बेटे कंपनी को भी तो टेंशन हो गया ना। रेट कितना था? नौ। कंपनी ने एग्रीमेंट कर लिया कि हम नौ परसेंट देंगे इंटरेस्ट, नौ परसेंट देंगे, लेकिन मार्केट में तो सात परसेंट चल रहा है। It mean सब कंपनी सोच रही काश मुझे तो सात परसेंट पे पैसा मिल सकता है, पर मैंने नौ परसेंट पे पैसा उठाया है मजबूरी, और दो साल हो चुके, एग्रीमेंट साइन है, बॉन्ड साइन है, मैं कुछ कर ही नहीं सकता, मुझे नौ परसेंट देना पड़ रहा, पड़ रहा है मजबूरी में, जबकि यार सात परसेंट पे तो काम हो सकता था ना।
तो जब जब भी, जब जब भी हम इस रेट पर बोरो करते हैं, बोरो उठाते हैं, तो हमें कहीं डर रहता, और लंबे समय के लिए उठा रहे, पाँच छः साल के लिए नौ परसेंट पे उठा रहा हूँ मैं, पर मैं कंपनी में सोच रहा हूँ कहीं यार मार्केट में रेट कम हो गए तो, या फिर जो इन्वेस्टमेंट कर रहा है नौ परसेंट पे, वो सोच रहा है नौ परसेंट पे पाँच साल का एग्रीमेंट कर रहे हैं, वो सोच रहा है कहीं एक साल बाद मार्केट में रेट बढ़ गया तो मुझे नौ ही मिलेगा। रिस्क है, दोनों को है, और इससे बचने का कुछ ना कुछ तरीका होना चाहिए यार। ठीक है, ठीक है सर, ये एक मैंने एरिया बताया है, रिस्क है। दूसरा एरिया और सुनो, ये क्या है सर? ये कंपनी है ना बेटे। अब हमारे चैप्टर में ये कंपनी नहीं, अब ये हमारे चैप्टर में हो जाएगा बैंक। ठीक है, बैंक, बैंक के पास आप जाते हो लोन लेने के लिए, ठीक है, और बैंक से बोल रहे बैंक बैंक मुझे एक करोड़ रुपया का लोन चाहिए, एक करोड़। तो बैंक बोलते रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या चल रहा है आपके यहाँ? तो बैंक बोलती है हमारे यहाँ दो चलते, एक होता है फिक्स्ड, एक होता है फ्लोटिंग। अच्छा, बोले फिक्स क्या होता है? फिक्स बोले एक बार आप लीजिए लोन और आपने डिसाइड कर लिया कि हमें नौ परसेंट, तो आपको नौ परसेंट पे मिलेगा, नौ परसेंट आपको नौ परसेंट ही देना पड़ेगा, नाइन परसेंट देना पड़ेगा हर साल। बोले फ्लोटिंग क्या होता है? फ्लोटिंग बोले एक ये होता है लाइबोर प्लस टू परसेंट चल रहा है, बोले rate of interest LIBOR plus two percent. LIBOR sir ये लाइबोर क्या है? लाइबोर का फुल फॉर्म है London inter bank offer rate. ये एक बेस रेट जो चेंज होते रहता है सर, तीन तीन महीने में चेंज होता है सर। और डिटेल में समझो, डिटेल में कोई काम का है नहीं है भाई, डिटेल में पढ़ना तो इसके लिए एक चैप्टर मिल जाएगा पूरा। लंदन में एक रफली बता रहा हूँ, लाइबोर मान लो हर तीन तीन महीने में चेंज हो रहा है, तो बोले अब हमको देखना लाइबोर कहाँ, inter bank rate, inter bank समझ रहे हो ना? हाँ सर समझ गए, मतलब एक इंटर बैंक, बैंक का आपस में जो लेन देन होता है, हाँ उसके हिसाब से। और मान लो सर ये, ये किसी समय सात परसेंट रहा, सात परसेंट, तो बैंक कहता है कि फिर आपको सेवन प्लस टू कितना परसेंट देना पड़ेगा? बोले नाइन परसेंट देना पड़ेगा।
और बोले अगर कभी ये पाँच परसेंट रहा तो बोले फाइव प्लस टू, फिर आपको सेवन परसेंट देना पड़ेगा। मतलब एक ये बेस रेट हो गया, जितना ये रेट होगा उसका दो परसेंट एक्स्ट्रा आपको देना पड़ेगा। हाँ, मान लो आप तीन तीन थ्री मंथ लाइबोर पर कर रहे हो, मतलब आपको हर तीन तीन माह में या एक साल का मान लो, अभी तीन माह छः माह बोलूँगा तो आप कंफ्यूज जाओगे। एक साल का रेट है ये पाँच परसेंट, तो आपको पाँच और दो सात परसेंट देना पड़ेगा। और सर किसी साल ये दस परसेंट हो गया तो, तो फिर दस प्लस दो आपको बारह परसेंट देना पड़ेगा। अब आपकी मर्जी है, आप इससे उधार लेना चाहते हो कि इससे उधार लेना चाहते हो। राम अब बताओ आप किस पे उधार लेना चाहते हो। अब राम के पास दो चीजें, क्या राम को क्या लग रहा है, इंपॉर्टेंट है, राम को क्या लग रहा है। राम को अगर ऐसा लग रहा है कि लाइबोर बढ़ेगा, लाइबोर बढ़ेगा तो फिक्स के हिसाब से ले लो भाई, टेंशन खत्म। सीधी सी बात है, फिक्स के हिसाब से। अगर राम को ऐसा लग रहा है लाइबोर कम हो जाएगा, कम, तो सर फिर लाइबोर से ले लो। It means depend करता है कि उसका एक्सपेक्टेशन क्या है और डिपेंड करता है वो रिस्क लेना चाहता है कि नहीं लेना चाहता। अगर इससे उधार लेता है तो रिस्क बहुत ही ज़्यादा है, उसको रात भर नींद नहीं आएगी कि पता नहीं यार मुझे बैंक वाले को इस साल इंटरेस्ट कितना देना पड़ रहा है, अगले साल कितना इंटरेस्ट देना पड़ेगा पता नहीं। लेकिन इसके हिसाब से ले लेगा तो चलो यार टेंशन खत्म, हमें नौ परसेंट देना है, फिक्स मतलब फिक्स। लेकिन इसके हिसाब से लेता है और लाइबोर मान लो किसी साल तीन परसेंट हो गया तो भी उसको दुख तो होगा कि यार मैंने गलत कर लिया करके, यही तो दिक्कत है ना यार। तो राम का एक्सपेक्टेशन क्या है, लाइबोर बढ़ने वाला है कि लाइबोर कम होने वाला है। अगर वो मार्केट में रिसर्च करके सोच कर समझ कर काम करे, उसको ऐसा लग रहा है कि लाइबोर कम होने वाला, तो इसके हिसाब से ले लो, बस बात खत्म, ठीक है। तो sir London inter bank offer rate है, ऐसे हमारे इंडिया का भी नहीं होता कि होता है बेटे, होता है, उसको बोलते हैं माइबोर। बोलो माइबोर का फुल फॉर्म क्या होगा? MIBOR. Sir Mumbai inter bank offer rate, बिल्कुल सही। ऐसे ही एक होता है नाइबोर, नाइबोर को बोलो sir New York inter bank offer rate, बस अधिकतर लाइबोर यूज करता है। मैंने कहा ना इसके विषय में मैं डिटेल में नहीं समझाऊँगा कि लाइबोर कब आया, कैसे इंट्रोड्यूस हुआ, क्या काम होता है, क्या नहीं होता है, उतना टाइम नहीं है। ठीक है जी, ठीक है सर। अभी तक हमने क्या पढ़ा? कुछ भी नहीं, हमने अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा। अभी तक हम चर्चा ही कर रहे हैं कि ये चैप्टर हम क्यों पढ़ रहे हैं करके। काफी कुछ बातें हालाँकि मैंने यहाँ जो लिखवाया है ये काम आ सकती है। अब हम स्टार्ट कर रहे हैं चैप्टर, और इस चैप्टर में हमें क्या-क्या पढ़ना है याद रखना। चैप्टर का एक क्वेश्चन आता आता है, मतलब मैं ये नहीं कह सकता कि इंपॉर्टेंट चैप्टर नहीं है। एक क्वेश्चन आठ नंबर का जनरली अभी बहुत ज़्यादा आ रहा है, करके जाना, अच्छे से करके जाना, ठीक।
तो Interest Rate Risk Management के अंदर हम क्या-क्या पढ़ेंगे? सबसे पहले पढ़ेंगे Forward Rate Agreement FRA। तो इसमें टाइम कितना लगेगा? टाइम उतना नहीं लगेगा जितना डेरिवेटिव में लगा, उससे आधा ही लगेगा, ठीक है। तो Forward Rate Agreement करेंगे, इंटरेस्ट रेट गारंटी करेंगे, इंटरेस्ट रेट फ्यूचर करेंगे, फाइनेंशियल स्वैप होगा, कैप कॉलर एंड फ्लोर होगा और उसके साथ स्वैप प्राइसिंग एंड वैल्यूएशन होगा। मतलब अगर मैं कहूँ इस चैप्टर को हमने छह पार्ट में बांट रखा है, तो सर इनके विषय में थोड़ा-थोड़ा समझा सकते हो कि ज़रूरत ही नहीं। हम पहले ले लेते Forward Rate Agreement, उससे समझने की कोशिश करते हैं बस, फिर ये इंटरेस्ट रेट गारंटी फिर वहाँ समझने की कोशिश करेंगे, ठीक है। ठीक है सर। पहला लिखना कुछ नहीं, बस सुनना ही है आपको। FRA, Forward Rate Agreement, Forward Rate Agreement, इसको आगे से क्या बोलेंगे हम लोग सर? FRA। तो चलो कुछ क्वेश्चन पूछ लूं कि आपसे। यस। पहला question, Forward Rate Agreement, agreement का मतलब कॉन्ट्रैक्ट, तो बताओ ये फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट है कि फ्यूचर? सर क्या बात पूछ रहे हो सर, ये तो पता है फॉरवर्ड, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट है, ये फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट किस पर? इंटरेस्ट रेट पर। फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट इंटरेस्ट रेट पे। सर ये है क्या, एक बार प्लीज, और स्पेशली ये हेजिंग के लिए यूज होता है क्या, ये, ये है क्या पहले ये समझ लेते हैं, आराम से समझ लेते हैं, बिल्कुल यहाँ पर फोकस कर लेना। अगर यहाँ फोकस करें जो मैं करवाने जा रहा हूँ अभी, तो फिर आगे दिक्कत नहीं होगी, बस सुनना ध्यान से। ये कौन है? राम, ठीक है भाई, ऐसा है राम को पैसों की जरूरत पड़ने वाली है, ठीक से सुनना तो आपका पूरा Interest Rate Risk Management ही खत्म हो जाएगा, इसी स्टोरी में खत्म हो जाएगा। राम को पैसे की जरूरत है, ठीक है सर।
ये है आज, आज को मैं जीरो लिख सकता हूँ, यस। और ये है तीन महीने, और यहाँ से सिक्स मंथ्स काउंट कर लीजिए, तो टोटल मिलाकर यहाँ क्या हो जाएगा, नौ महीने। सर कहना क्या चाहते हो बेटे? कहना कुछ नहीं चाहता, बस सुन, सुनते जाओ मेरी बात ठीक से। राम को पैसों की ज़रूरत है और राम को सर कितने रुपए की ज़रूरत है? राम को पच्चीस लाख रुपए की ज़रूरत है, पच्चीस लाख, ठीक है, पच्चीस लाख की ज़रूरत है तो कोई समस्या नहीं है। क्या दिक्कत क्या है? दिक्कत ये है कि राम को पैसों की ज़रूरत आज नहीं है, आज से तीन महीने बाद, और तीन महीने बाद है, पर कितने पीरियड के लिए पैसों की ज़रूरत है? सिर्फ और सिर्फ छह महीने के लिए पैसों की ज़रूरत है। और यहाँ से अगर यहाँ से काउंट करो तो नौ महीने, छह महीने बाद जब वो तीन महीने बाद पैसे उधार लेगा तो ठीक छह महीने तक उसका यूज करेगा और छह महीने बाद वापस कर देगा। तो बात समझ में आ रही है? आज से राम को पैसों की जरूरत कब है? आफ्टर थ्री मंथ। इसको अच्छे से लिख दूं क्या? ये शब्द काम आने वाले हैं। After three month for six month, after three month for six month. और सर पैसे उधार कब लेना? तीन महीने बाद, ठीक है। अब वो बैंक के पास गया और बैंक से बोल रहा है, बैंक बैंक प्लीज मुझे ना पैसे उधार दे सकते। कब गया बैंक के पास? तीन महीने बाद नहीं, आज ही पहुंच गया। बोले पैसे उधार दे, बोले ले चलो कोई दिक्कत नहीं, रेट क्या चल रहा है? एक मन से बोल रहा हूं। बोले रेट चल रहा है दस परसेंट पर एनम। बोले दस परसेंट पर एनम रेट चल रहा है, ले जा लीजिए पैसे, कोई दिक्कत की बात नहीं। राम कहता है सुनो बैंक सुनो, आज उधार नहीं लेना है। बोले आप मुझे तीन महीने बाद उधार दे देना दस परसेंट के हिसाब से, प्लीज बैंक प्लीज। बोले बैंक बोले नहीं भाई नहीं, तीन महीने बाद क्या रेट होगा वो मुझको खुद को नहीं मालूम, बैंक को खुद को नहीं पता कि तीन महीने बाद रेट क्या होगा। आज पैसे चाहिए हम देने को तैयार है, आज ले चलो। राम कहता मैं जबरदस्ती क्यों तीन महीने का इंटरेस्ट दूंगा यार पच्चीस लाख पे, आज पैसों की जरूरत ही नहीं है सर, तीन महीने बाद। बोले तीन महीने बाद आना। बोले तीन महीने बाद भी रेट यही रहेगा कि? बोले रेट नहीं मालूम, बढ़ भी सकता है भाई, कम भी हो सकता है, मैं क्या बोलूं उसके लिए। राम परेशान यार, ये तो गलत बात है, मतलब बता ही नहीं रहे हो कि बढ़ेगा कि कम होगा यार, अब क्या करे राम, समझ में नहीं आता। और एक बैंक, सर इसका नाम क्या है? इसका नाम है F R A bank. F R A bank. Sir ये किस टाइप की बैंक है? एफ आर ए तो मैंने बस ऐसा कि इसको पहचानने के लिए लिखा है, इसको बैंक ए बैंक बी बोल सकते हो, लेकिन आप कंफ्यूज हो जाएँगे, इसलिए मैंने इसको एफ आर ए बैंक बोल दिया। ठीक है, ये कुछ नहीं है, बैंक ही है। ठीक है, दूसरी बैंक। और इस बैंक से मैंने कहा कि सुनो बैंक सुनो, ऐसी ऐसी सिचुएशन है, मुझे टेंशन है कि कहीं तीन महीने बाद रेट बढ़ ना जाए। तो बोले ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, हम एक कोटेशन कर रहे हैं। अब इसको पढ़ना सीखना पड़ेगा। LIBOR three into nine is equal to eight percent, ten percent. बोले अच्छा, अब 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 कौन गया? राम। किसके पास गया? एफ आर ए बैंक के पास। उसने अपनी सारी समस्याएँ बताया कि मुझे डर है कहीं रेट टेन परसेंट से ऊपर ना हो जाए। यहाँ तक ठीक है। तो एफ आर ए बैंक बोलती है, एफ आर ए बैंक बोलती है कि सुनो राम, चिंता मत करो, तीन महीने बाद आज एक काम करो, हमसे कॉन्ट्रैक्ट करो। ध्यान से समझना, अब जो बोलने जा रहा हूं यहां थोड़ा सा मुझे आपका साथ चाहिए दोस्तों। बैंक बोल रही है कि बैंक राम आप हमारे साथ एक कॉन्ट्रैक्ट कर लीजिए, कॉन्ट्रैक्ट, ठीक है, आपको चिंता है ना। और कॉन्ट्रैक्ट कौन सा होगा? सब फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट होगा, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट, कॉन्ट्रैक्ट का नाम रहेगा फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट। और उस कॉन्ट्रैक्ट में कहते हैं हम बैंक, हम आपको ऐसा लिख देते हैं कि राम आप हमसे बोरो कर सकते हो पच्चीस लाख। कॉन्ट्रैक्ट कब हो रहा? आज। आप हमसे बोरो कर सकते हो पच्चीस लाख, कब? आज से तीन महीने बाद। कितने महीने के लिए? बोले छह महीने के लिए। हमारे यहां उसको ऐसे लिखा जाता है LIBOR three into nine. Three into nine का मतलब समझ रहे हो, तीन महीने बाद, कितने पीरियड के लिए? छह महीने के लिए। इन दोनों के, इन दोनों का डिफरेंस सर तो क्या है? वो सीधा भी तो बोल सकता बेटे, सीधा नहीं बोल सकता, वहां और भी कोटेशन लिखे रहते हैं, ऐसा भी लिखा रहता वहां बैंक में लाइबोर।
Six into nine is equal to कुछ और रेट। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब सर बैंक ये भी बोल सकती है, कोई कोई लोग ऐसे भी कॉन्ट्रैक्ट करने आते हैं, उनको पैसों की जरूरत आज नहीं पड़ रही है, उनको पैसों की जरूरत तीन महीने बाद भी नहीं पड़ रही, उनको पैसों की जरूरत पड़ रही है छह महीने बाद। तो कुछ लोग आएंगे और वो भी कहेंगे कि चलो हमको भी, तो हम उनको ये वाला कोड देंगे कि आज से आपको कितने महीने बाद चाहिए, छह महीने बाद। कितने महीने के लिए चाहिए, बोले सिर्फ तीन महीने के लिए। तो ये कुछ लोग ऐसे भी होते हैं, सिक्स इंटू ट्वेल्व, मतलब, मतलब सर इन लोगों को पैसे चाहिए आज से छह महीने बाद, छह महीने के लिए, बिल्कुल सही। पर राम के साथ समस्या नहीं है, राम ने तो ये सेलेक्ट किया, तो हम इसको क्या रफ कर सकते हैं? हाँ सर, ये हमारे काम की चीज नहीं, ठीक है जी। राम ने कहा ठीक है सर, बस बात समझ में आ गई, इसका मतलब वो जो मुझे चाहिए वही है। बोले हाँ आपको तीन महीने बाद चाहिए, हाँ मिलेगा। कितने महीने के लिए? बोले छः महीने के लिए, वो भी मिल जाएगा, खुश। पर मैंने कहा मिलेगा कितना परसेंट पे? आप तो लिख रहे हैं आठ परसेंट दस परसेंट, मतलब बोले यार ये क्या बात हुई तेरी। आप किसी भी बैंक में जाते हैं वहां डिपॉजिट का रेट अलग होता है, बोरोइंग का रेट अलग होता है। याद करो ना, bank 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 अगर आपको उधार देगा तो सोचो ज्यादा रेट पे देगा, और बैंक से आपसे डिपॉजिट लेगा तो कम रेट पे लेगा, वही तो रेट है दो। तो मतलब मुझे तो उधार लेना, तो उधार लेना तो खुद सोच लो ना यार, मुझे क्या जरूरत है। It means कितने परसेंट पे? बोले दस परसेंट पे। तो सर राम क्या कर रहा है? राम एक कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है। कॉन्ट्रैक्ट किस बात का? बोरो करने का, at the rate ten percent per annum. कब के लिए? After three month for six month. क्या राम का टेंशन खत्म हो गया? हाँ। अब इस बैंक को बोलता, बैंक पागल हो आप, आपसे तो बात ही नहीं करनी मुझको, आपसे बात नहीं करनी, क्योंकि मुझको तो ऐसी बैंक मिल गई जो मेरे साथ कॉन्ट्रैक्ट करने को तैयार हो गया यार। अब तो मार्केट में रेट, मार्केट में कुछ भी क्यों ना हो जाए, चाहे आज से तीन महीने बाद रेट पंद्रह परसेंट क्यों ना हो जाए, पंद्रह परसेंट मैं जानता हूं पंद्रह परसेंट हो भी गया तो मैं, मुझे तो दस परसेंट पे मिलेगा, मिलेगा, मेरे खुशी का ठिकाना नहीं है। ठीक है, पानी पी लूं थोड़ा सा। हम्म, ठीक है सर, अभी तक स्टोरी सुना मैं अभी मैंने कहा ना अपना दिमाग में चला, अभी बहुत ज़बरदस्त स्टोरी चलने वाली, पूरी क्लास आज की डेढ़ घंटा बस वही स्टोरी स्टोरी चलेगी। भगवान आपको झेलने नहीं, क्वेश्चन भी हो गए, चिंता मत करो। ठीक है सर, ओके सर, ये बात हम लोगों को समझ में आ गई, काफ़ी कुछ समझ में आ गई। आगे बोलिए, आगे आगे बढ़ते हैं।
पर सर ये बुक की बुक के बुक का डेफिनेशन है ना, हाँ ना भाई। सर एक्चुअल में क्या होता है, सर एक्चुअल में क्या होता है, अब सुनना। तीन महीने बाद रेट मान लो बारह परसेंट हो गया, रेट हो गया बारह परसेंट, तो ठीक है ना, हमको दस परसेंट पे मिलेगा। नहीं, ये बैंक आपको उधार नहीं देगी। बुक की लैंग्वेज में जरूर लिखा है कॉन्ट्रैक्ट टू बोरो, पर ये आपको उधार नहीं देगी। तो सर क्या हो गया, बोलो, इस बैंक से आपको, आपको तो इसी बैंक से उधार लेना पड़ेगा। अब दस पे उधार नहीं ले सकते, आपको बारह परसेंट पे उधार लेना पड़ेगा। ठीक है सर, हम बारह परसेंट पे उधार लेंगे, लेकिन यार हमारा तो लॉस हो गया। लेकिन आपने इसे कॉन्ट्रैक्ट कितने परसेंट पे किया था, दस से, और हो कितना गया बारह, तो आपका तो लॉस हुआ, बढ़ गया रेट, आपको तो उसी का टेंशन था ना। तो बोले ये दो परसेंट आपको मिल जाएगा, कौन देगा, एफआरए बैंक किसको दे देगा, राम को दे देगा। It means मुझे दूसरी बैंक से बारह परसेंट पे ही, मुझे तो सामने वाली बैंक को बारह परसेंट ही देना पड़ेगा, पर इधर से मुझे एफआरए बैंक से दो परसेंट मिल जाएगा, मैं अपने जेब में डाल दूँगा। अल्टीमेटली मुझे दस परसेंट ही पड़ेगा। अच्छा सर ये है, मतलब सर एक टाइप का शर्त ही लगा रहे हो। हाँ ना भाई, अगर मैं कहूँ इसको, इसको बहुत सारे नाम दे सकता हूँ सर, दीजिए ना, अच्छा लग रहा है नाम। इसको आप बोल सकते हो लॉन्ग पोजीशन, या सर क्या बोल सकते हो, बाय एफआरए। बाई कर रहे हैं ना, बाई बाई दस परसेंट पे बाई किया, बारह परसेंट, मतलब बाई एफआरए भी बोल सकते हो। कॉन्ट्रैक्ट टू बाय, बोरो को बाय एफआरए बोल सकते हो, एफआरए बाई किया। It means सुनो ना, इसको बाय एफआरए भी बोला जाता है, लैंग्वेज है भाई, स्टैंडर्ड लैंग्वेज है। It means FRA bank खरीदती है या बेचती है, अगर बेचेगी तो ज्यादा रेट में दस परसेंट, अगर एफआरए बैंक बेचेगी मतलब हम खरीदेंगे, मैं हूं कस्टमर, मैं खरीदूंगा तो मुझे ज्यादा में खरीदना पड़ेगा ना, यस दस परसेंट। कॉन्ट्रैक्ट टू बाय भी बोल सकते हैं, या फिर बाय एफआरए भी बोल सकते हैं, या सर अपसाइड बैटिंग भी बोल सकते हैं, वही तो नाम है सर, अपसाइड बैटिंग, बहुत सारे नाम है इसके, ठीक। अपसाइड बैटिंग मतलब रेट ज्यादा हुआ तो मुझे इधर से मिल जाएगा। सर भगवान ना करे अगर रेट आठ परसेंट हो जाए, वो भी यहां ना हो, तीन महीने बाद हुआ तो फिर क्या होगा? फिर मुझे दूसरी बैंक से तो आठ परसेंट पे मिल जाएगा, मतलब सामने वाली बैंक को तो मुझे आठ परसेंट देना पड़ेगा, आठ परसेंट देना पड़ेगा। लेकिन मेरा कॉन्ट्रैक्ट कितने में हुआ था? दस। अब सुनना, मार्केट में अगर रेट आठ परसेंट हो गया तो मुझे तो खुशी का ठिकाना नहीं, क्योंकि दूसरी बैंक से जिससे मैंने पैसा उधार लेना उसको तो आठ परसेंट पे उधार ले लूंगा, पर वो जो दो परसेंट बचाया ना आपने, वो दो परसेंट किसको देना पड़ेगा? एफआरए बैंक को। It means sir ये तो बैटिंग ही है। हाँ ना भाई, बैटिंग ही तो है पूरी तरह से। पर बोलो आप बच रहे हो कि नहीं बच रहे हो? बच रहे हो। इसके थ्रू आपने अपना रिस्क जो है वो टेंशन खत्म कर दिया, रिस्क मैनेजमेंट कर दिया, ठीक है। तो सर यहां से हमें कैश में ही सेटलमेंट होगा। हाँ, बुक में जरूर लिखा है कॉन्ट्रैक्ट टू बोरो, लेकिन हम उसको बाय एफआरए पढ़ेंगे या अपसाइड बैटिंग पढ़ेंगे या लॉन्ग पोजीशन पढ़ेंगे, हम कुछ भी पढ़ सकते हैं, ठीक है सर। मतलब सर हमको एफआरए बैंक से नेट अमाउंट मिलेगा। नेट, नेट किस किस के बीच में? जो मार्केट में रेट हुआ है वो, और जो इस रेट पे आपने बाई किया है एफआरए। काफी कुछ समझ में आया, लेकिन अभी भी कुछ बात की बातें बाकी है सर। अब क्या बचा हुआ है सर? मान लो, मान लो, मान लो, ठीक, सुनना ध्यान से। मान लो सर एक पर्सन है जिसका नाम है श्याम, ठीक है सर, और ये पीरियड, और ये है जीरो, ये है तीन नौ, और ये सर बैंक वही लोकल हमारे यहाँ के एफआरए बैंक नहीं, ठीक है लोकल। अब सर अब मैं स्टोरी थोड़ा चेंज करूं, देखूं कि आप कैसे करते। हाँ ठीक है, स्टोरी चेंज करो। सर ये जो श्याम है ना, इसको ना कुछ बड़ा पैसा मिलने वाला है और उसको बैंक में जमा करना है, इन्वेस्ट। और बैंक वाले से पूछ रहा है कि इन्वेस्ट कितने परसेंट पे, तो बोले अभी चल रहा है सात परसेंट। मतलब अब ये डिपॉजिट करना चाहता है। अभी क्या चल रहा है रेट? सात परसेंट, सेवन परसेंट। तो ये बैंक से बोलता है श्याम कि सुनो अभी पैसे नहीं जमा करना है, सुनो बैंक मुझे तीन महीने बाद जमा करना है, और तीन महीने बाद कितने महीने के लिए जमा करना है? मुझे छः महीने के लिए पैसे जमा करना, तीन महीने बाद करना है। क्या आप लिख कर दे सकते हो कि आगे भी जो मैं पैसा जमा करूंगा उस पर सात परसेंट इंटरेस्ट देंगे? बैंक ने कहा आहा, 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 आप आना तीन महीने बाद, जब आओगे तो उस समय मैं बता दूंगा जमा करने का रेट क्या है।
मैंने कहा मुझे थोड़ा सा टेंशन लग रहा, कहीं रेट कम ना हो गया तो। यस, यहाँ किस बात का डर था, कहीं रेट बढ़ना, तो लॉन्ग पोजीशन ली। यहाँ किस बात का, कहीं रेट कम ना हो गया तो फिर क्या करेंगे, तो फिर हम क्या करेंगे, वापस बैंक थोड़ी नहीं गारंटी देने वाला, तो फिर वापस कौन सी बैंक के पास जाएँगे, वापस जाएँगे एफआरए बैंक। और इन्होंने ले रखा है FRA three into nine is equal to eight percent, ten percent. और फिर हम गए एफआरए बैंक के पास, हमने कहा सुनो एफआरए बैंक, ऐसी समस्या है, हमें टेंशन है, कहीं हम जमा करने जाएँगे और रेट कम हो गया तो, तो बोलते ठीक है हमारे साथ एक कॉन्ट्रैक्ट करो। और ये कॉन्ट्रैक्ट कौन सा रहेगा इस बार, contract to invest, contract to invest. बोले कॉन्ट्रैक्ट टू इन्वेस्ट कर दो। और इन्वेस्टमेंट कब करोगे, कॉन्ट्रैक्ट कब करना है आज, इन्वेस्टमेंट कब करोगे, बुक का लैंग्वेज समझा रहा हूं पहले, तीन महीने बाद, कितने महीने के लिए, छह। और इन्वेस्टमेंट पे हम आपको कितना इंटरेस्ट देंगे, आठ परसेंट, चाहे रेट कुछ भी क्यों ना हो जाए। ठीक सर, वैसे तो नेट सेटलमेंट होगा ना, हाँ, अगर रेट हो गया मार्केट में छः परसेंट, छः परसेंट हो गया तो इधर से, क्योंकि मेरा लॉस हो रहा है, मैंने आठ परसेंट पे कॉन्ट्रैक्ट किया था, तो इधर से मुझे कितना परसेंट मिल जाएगा, दो परसेंट मिल जाएगा। It means इसको F R A, contract to invest को और कुछ बोलते हैं हम लोग, इसको बोलते हैं हमने सेल किया F R A, sell F R A बोलते हैं, या फिर क्या नाम होता है sir, short position, short position, या क्या नाम हो सकता है, डाउन साइड बैटिंग। ठीक है, तो डाउन साइड बैटिंग का मतलब कम होगा तो फायदा, उसी का तो डर था ना, कम होने का डर, और इधर किसका डर, बढ़ने का डर। ठीक है, कम होगा तो फायदा। और सर अगर यहां नाइन परसेंट हो गया तो मतलब मैं नाइन परसेंट पे इन्वेस्ट करूंगा, मुझे तो नौ परसेंट मिलेगा, लेकिन खुश मत हो, एक परसेंट उधर देना पड़ेगा। This is settlement amount, और ये होता है फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट। ठीक है, तो सर हम क्या कर रहे हैं, हम जो फ्यूचर का टेंशन था उसी को कम करने की कोशिश कर रहे हैं। दो मैंने आपको पार्ट बताया, दोनों से काश आपको बात समझ में आ गई होगी थोड़ी बहुत फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट की तो बात समझ में, ठीक है।
कुछ लोग क्या करते हैं, इसी पे स्पेकुलेशन वाला भी काम कर लेते हैं, मतलब समझा नहीं, समझने की कोशिश करना, समझने की। इस भाई साहब को अब, अब, अब सुनना, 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 अब बड़ी इंपॉर्टेंट बात है मैं जो करने वाला हूँ। मतलब राम को क्या लग रहा है मालूम है? राम को कुछ पैसे वैसे उधार नहीं लेना है। अब राम क्या कर रहा है? राम कह रहा है एफ आर ए बैंक सुनो, मैं दूसरी बैंक से पैसे उधार ले रहा हूँ चाहे नहीं ले रहा हूँ, क्या आपको कोई मतलब है? बोले नहीं। एफ आर ए बैंक बोलते मुझको कोई मतलब नहीं भैया, आप किससे उधार ले रहे हो नहीं ले रहे हो उससे मतलब नहीं, मेरे साथ क्या करने वाला है ये बताओ। तो राम कहता है यार मुझे लग रहा है कि तीन महीने बाद रेट बढ़ेगा, मुझे लग रहा है, तो चलो जी मैं शर्त ही लगा लेता हूँ। श्योर, मैं कुछ नहीं कर रहा हूँ, मैं कोई हेजिंग वाला तो काम ही नहीं है, मैं शर्त लगा रहा हूँ एफ आर ए बैंक कि चलो रेट बढ़ेगा, और कितने से, क्योंकि मैं अपसाइड बैटिंग कर रहा हूँ लॉन्ग पोजीशन को, तो मैं बाई करूँगा एफ आर ए। मैंने कहा चलो लगी शर्त की दस परसेंट से ऊपर बढ़ेगा, दस परसेंट से ऊपर बढ़ेगा, ठीक। एक नोशनल प्रिंसिपल ले ले, आखिर कैलकुलेशन के लिए अमाउंट चाहिए ना, तो बोले चलो लगी पचास लाख रुपए नोशनल प्रिंसिपल, एक्चुअल प्रिंसिपल नहीं ना तो एक्चुअल बोरो कर रहा हूँ ना तो इन्वेस्ट कर रहा हूँ। मैंने कहा पचास लाख रुपए प्रिंसिपल ले लीजिए कि रेट दस परसेंट से ऊपर जाएगा, और रेट वाकई बारह परसेंट हो गया तो, तो रेट अगर मार्केट में बारह परसेंट हो गया तो दस बारह दो परसेंट एफ आर ए बैंक किसको दे देगा? राम को दे देगा, that's it. दो परसेंट छह महीने का वो अमाउंट हम कैलकुलेट कर लेंगे, और किस पे ये अमाउंट कैलकुलेट होगा? पचास लाख पे। और सर अगर रेट, अगर रेट, अगर रेट सात परसेंट हो गया तो फिर तो राम हार गया, तो राम जो डिफरेंस है तीन परसेंट वो किसको देगा? एफ आर ए बैंक को दे देगा। तीन परसेंट किसका? पचास लाख का, कितने महीने का? छह महीने का। फिगर it means अगर आप हेज नहीं कर रहे हो तो भी आप एफ आर ए बैंक से बैटिंग कर सकते हो, अपसाइड डाउन साइड बैटिंग। अच्छा, और पर एक नोशनल कुछ प्रिंसिपल कुछ तो होना चाहिए, हालाँकि आप उतना रुपया बोरो नहीं कर रहे हो तो भी कुछ अमाउंट होना चाहिए कैलकुलेशन के लिए, इसलिए उसको नोशनल प्रिंसिपल बोलते हैं। ठीक है, क्या स्पेकुलेशन में भी काम आता है? यस। क्या हेजिंग में भी काम आता है? यस। बेसिकली हेजिंग के लिए ज्यादा अच्छा माना जाता है, स्पेकुलेशन भी कर सकते हो आप, कोई दिक्कत नहीं, शर्त ही तो लगाना है यार, कौन सा हमको बोरो करना है। ठीक है जी। आर्बिट्रेज भी होता है, पर वो अभी नहीं समझाऊँगा, थोड़ा रखिए। तो बेसिकली हमारे सिलेबस में एफआरए में दो ही है, एक है एफआरए फॉर हेजर्स जो मैं अभी समझा रहा था, और क्या होता है एफआरए फॉर आर्बिट्रेजर्स। दोनों चीजें हमें डिटेल में डिस्कशन करनी है। ठीक है, तो चलो बात करें जितना अभी तक मैंने बोला, जितना अभी तक आपने सुना, जमाने भर की बातें खत्म करो सर, कुछ पढ़ाओ तो ज्यादा काम आएगा। क्या लिखा जरा देखते हैं। देखो, forward rate agreement means forward contract on interest rate. ठीक है, it is over the counter contract. इसको मुझे समझाने की जरूरत पड़नी चाहिए क्या? नहीं।
ओवर द काउंटर क्या होता है sir? Over the counter forward contract जितने भी होते हैं वो ओवर द काउंटर होते हैं। अगर फ्यूचर होता है तो वो एक्सचेंज ट्रेडेड होता है, ठीक है। Suppose Citi Bank quotes F R A three into nine ten percent twelve percent, इसको बोलकर बताओ सर, इसको बोल के हम बारह परसेंट पे एफ आर ए बाई कर सकते हैं। बाई करेंगे एफ आर ए बारह परसेंट पे, मतलब दूसरी बैंक बेचेगी तो महंगे में बेचेगी ना। बाई किया एफ आर ए, इसके क्या क्या मीनिंग हो सकता है? इसका मीनिंग हो सकता है कॉन्ट्रैक्ट टू बोरो, कब? After three month for six month at बारह परसेंट। या इसको क्या बोल सकते हैं, हमें डर है कहीं रेट ऑफ इंटरेस्ट कम ना हो, ज़्यादा ना हो जाए, मतलब इंटरेस्ट राइजिंग का डर है, तो हम कौन सा पोजीशन लेते हैं? लॉन्ग पोजीशन, या इसको क्या बोल सकते हैं, अपसाइड बैटिंग भी बोल सकते हैं, ठीक है जी। अगर मैं कहता हूं दूसरा है ये दस परसेंट, इसको बोलते हैं sell F R A three into nine ten percent. Sell F R A हम सेल करेंगे तो वो बैंक सिटी बैंक बाय करेगी, करेगी तो कम है। सेल एफ आर ए का मतलब होता है contract to invest after three month, कितने परसेंट पे? दस परसेंट पे। हमें किस बात का डर होता है, कहीं इंटरेस्ट का रेट गिर ना जाए, इसलिए हम कौन सा पोजीशन लेते हैं? शॉर्ट पोजीशन, जिसको आप क्या बोल सकते हो, डाउन साइड बैटिंग। मैंने पहले भी कहा था, फिर समझा रहा हूं कि मुझे जो है दो टाइप का जो न्यूमेरिकल्स होते हैं वो एफ आर ए में समझाना है। एक है F R A for hedging और F R A for arbitrage. Speculation जो होता है वो इसमें है नहीं है, तो हम बात ही नहीं करेंगे, जो हमारे सिलेबस में है बस उतना काम करें ज़्यादा अच्छा। तो पहला क्या पढ़ेंगे, F R A for hedging. Sir ये क्या जमाने भर की चीज़ दे रखा है, इसको अभी नहीं करना है, पहले एग्जाम्पल्स करेंगे, अच्छे से करेंगे, सोच समझ के करेंगे, और उसके बाद मैं इसको रीड करवाऊंगा कि ये क्या लिखा हुआ है। एग्जाम्पल नंबर वन, दो एग्जाम्पल करवाऊंगा पहले और उसके बाद मैं ये रीड करवाऊंगा कि ये क्या लिखा। अभी इस पे मत जाइएगा ये क्या लिखा हुआ है, ठीक है। पहला एग्जाम्पल भगवान का नाम लेके स्टार्ट कर रहे हैं हम लोग। एग्जाम्पल इंपॉर्टेंट है, आते एग्जाम में रीड करो एक बार। चलो जी करेगा हम, यस, आराम से पढ़ते हैं। इसमें अगर मेहनत लगा लिया तो आने वाले चार पांच क्वेश्चंस बन गए आपसे। Mister Ram Mister Ram wants to borrow 40 lakhs after 3 month for 6 month. Sir एक बार डिजाइन बनाकर बनाओगे तो हमको अच्छा लगेगा, क्योंकि एग्जांपल कर रहे हो थोड़ा हम समझते हुए कर रहे हैं। ठीक, ये पीरियड कितना है? 0। कब बोरो करना चाहता है? 3 महीने बाद। कितने पीरियड के लिए? 6 मंथ। तो यहाँ से काउंट करते हो अगर आप, तो यहाँ कितना हो जाएगा? 9। 0 पीरियड से काउंट करते हो, ठीक। तो आज से 3 महीने बाद 6 महीने के लिए क्या करना चाहता है वो? बोरो करना चाहता है। अभी क्या रेट ऑफ इंटरेस्ट चल रहा है सर? अभी चल रहा है 9%। याद रखना कि ये रेट ऑफ इंटरेस्ट हमारे कभी काम नहीं आने वाला। सर वैसे, वैसे आपने एग्जाम्पल भी किया था, किधर गया भाई ये, जब एग्जाम्पल भी कर रहे थे तो ये 7% जो अभी रेट चल रहा है वो हमारे काम नहीं आएगा, हमारे काम आएगा कि यहाँ रेट क्या हो गया, ठीक है जी। हाँ, तो वापस आ रहे एग्जाम्पल में, तो बोले करंट इंटरेस्ट रेट चल रहा है 6% पर एनम, हमारे काम का नहीं। बोरो कितना करना चाहता है सर? बोरो करना चाहता है 40 लाख रुपए, 40 लाख रुपए, 40 लाख रुपए, ठीक है। Citi bank quote F R A, मतलब सिटी बैंक कौन सी बैंक हो गई? एफ आर ए बैंक हो गई। इसको मैं सीधा एफ आर ए बैंक, और इन्होंने दिया F R A three into nine is equal to ten percent, eleven percent. हमारे काम का क्या है? वैसे तो व-, यहीं से समझ में आ रहा कि हमारे काम का है 11%, पर आगे और लिखा Ram buy F R A three into nine at eleven percent per annum, मतलब ये काम का है 11% पर एनम के बाई किया, बाई मतलब लॉन्ग पोजीशन। इससे अगर रेट ऊपर चला गया, बोल के बताना, अब, अब आपका नंबर है, अगर इससे रेट ऊपर चला गया 11% से ऊपर, तो एफ आर ए बैंक राम को देगा पैसा, कितना पैसा वो बाद में, और रेट अगर इससे नीचे गया तो राम किसको देगा? एफआरए बैंक को देगा। इंपॉर्टेंट है कि आपने बैटिंग किया है कि रेट 11% से ऊपर जाएगा। ठीक है सर। सर यहाँ जो बोरो करेंगे उसका बाद, उसका छोड़ो, उसको बाद में देखेंगे। बोले calculate effect on FRA. Effect on FRA का मतलब होता है कौन किसको कितना पैसा देगा, नेट सेटलमेंट अमाउंट, इसको बोलते हैं नेट सेटलमेंट। बोल रहा है नेट सेटलमेंट बताओ, इफेक्ट, इफेक्ट ऑन एफआरए बताओ, और इसके अलावा इफेक्टिव रेट ऑफ इंटरेस्ट बताइए। और क्या बोला, effective rate of interest, sir ये क्या चीज होता है ये भी समझा दूँगा। इफ, इफ आफ्टर थ्री मंथ, बोले तीन महीने बाद, अगर तीन महीने बाद छह महीने के लिए जो रेट है अगर वो हो जाए तेरह परसेंट, पहला सिचुएशन। दूसरा सिचुएशन है अगर वो हो जाए आठ परसेंट, अगर हो जाए तेरह परसेंट, अगर हो जाए आठ परसेंट, कौन किसको पैसा देगा बस यही निकालना, उसको वो नाम दे रहा है इफेक्ट ऑन एफआरए। तो सर आसान है, अगर तेरह परसेंट हो जाए तेरह परसेंट तो एफआरए बैंक किसको पैसे देगी? राम। ठीक है, मान लो यहाँ बैंक से आपको कितने परसेंट पे उधार लेना पड़ेगा? सर यहाँ तो हमको तेरह परसेंट पे उधार लेना पड़ेगा ना, हाँ, लेकिन इधर से कितना मिल जाएगा? इधर से दो परसेंट मिल जाएगा। बात समझ में आती है? यस। अब मैं आपसे बोल रहा हूँ इधर से कितना लेना पड़ेगा वो बात की बात है। अभी सवाल ये है कि एफआरए बैंक राम को पैसे देगी, अगर रेट कितना हो जाए, तेरह परसेंट हो जाए, यहाँ कौन जीता? राम जीता। ठीक, इस पे अभी चर्चा होनी है, ढंग से चर्चा होनी है। तो पहले मैं लिखूं इसका solution, effect on FRA, effect on case number one, rate of interest is equal to thirteen percent. ठीक है, ठीक है सर। अगर रेट हो जाए तेरह परसेंट तो कौन किसको पैसा देगा, ये बात तो कंफर्म हो गई। एफआरए बाई किया था कितने पे? ग्यारह पे, ग्यारह से बढ़ा तो FRA bank will pay to Ram, ये तो कंफर्म है। तो लिख लूं कि इसको in this situation In this situation FRA bank will pay to, इसमें तो कोई शक नहीं, कितना परसेंट देगा ये भी हमको मालूम है, लेकिन सवाल ये है कि अमाउंट कितना। अब अमाउंट कैलकुलेट कर रहा हूँ, ध्यान से समझना। कितने का? 40 लाख। कितना परसेंट? 2%। कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है सर। कितने महीने का? 6 महीने का। मंथ में कैलकुलेट करो, डेज में मत जाओ। छः महीने, छः महीने का देगा ना भाई, 6 महीने का जो भी है वो देगा डिफरेंस। लिखोगे नहीं, अभी नहीं लिखना है, अभी सिर्फ सुनना है, मैं गलत लिखने वाला हूँ, ठीक है सर। 40 लाख का इंटू तेरह माइनस ग्यारह, दो परसेंट, तेरह परसेंट माइनस ग्यारह परसेंट कर लो, तेरह परसेंट, सर अच्छे से करो ना सर, ठीक, तेरह परसेंट माइनस ग्यारह परसेंट, ठीक है यहाँ तक। और कितने महीने? इंटू सिक्स बाय ट्वेल्व। तो सर 40 लाख का दो percent into six by twelve, तो सर चालीस हज़ार रुपये। चालीस हज़ार कौन किसको देगा? चालीस हज़ार कौन किसको देगा? F R A bank Ram को देगी। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं। अब सुनो, सबसे इंपॉर्टेंट बात मैं आपके साथ कर रहा हूँ, सबसे इंपॉर्टेंट, ये चालीस हजार, चालीस हजार F R A bank Ram को देगी, ये तो पक्का हो गया, ठीक है। ये चालीस हजार यहाँ पे देगा। पर सवाल है कि कब देगी, यहाँ दिया जाएगा कि यहाँ दिया जाएगा, बस इतना ही क्वेश्चन है, बस सिंपल सा इतना ही क्वेश्चन है। और एफ आर ए बैंक क्या बोलेगी बेटे, दोनों में अब झगड़ा होगा। एफ आर ए बैंक बोलेगी भाई ठीक है मैं चालीस हजार दूँगी, मैं मना नहीं कर रही हूँ, चालीस हजार दूँगी, आप इस बैंक से पैसा उधार लोगे? हाँ बोलो, हाँ बोले लेंगे उधार। आप जब इस बैंक से पैसे उधार लोगे तो इस बैंक को आप इंटरेस्ट दोगे? बोले हाँ। कब दोगे? बोले इंटरेस्ट, और कितना दोगे पहले ये बताओ। तो ये बोल रहा है कि मैं दूँगा, राम बता रहा मैं इस बैंक से उधार लूँगा तो मैं दूँगा चालीस लाख का तेरह परसेंट छः महीने का इंटरेस्ट। तो चालीस लाख का तेरह percent into six by twelve, तो बोले मैं दूँगा दो लाख साठ हज़ार यहाँ दूँगा।
ठीक है, ठीक है। It means, सुनो राम सुनो, आप इस बैंक से उधार लोगे कब? तीसरे महीने में उधार लोगे चालीस लाख, और इसका जो ब्याज दोगे, इंटरेस्ट दोगे, वो यहीं थोड़ी नहीं दे दोगे, उधार लिया और ये दिया, आप यहाँ दोगे नाइन मंथ के एंड में। तो हम आपका जो डिफरेंस आ रहा है, डिफरेंस कितना आ रहा है चालीस हजार। आप खुद के सोच के देखो हमें कहाँ देना चाहिए। हम तो आपको भाई नाइन मंथ के एंड में ही देंगे ये चालीस हजार, हम कभी भी यहाँ नहीं देंगे। और राम कहता कि सर मुझे यहाँ चाहिए पैसे, आप प्लीज मेरा पैसा मुझको दे दो क्योंकि मैं जीत गया। और मैं जीत गया ये मुझे कब पता लगा? मुझे नौ महीने बाद थोड़ी नहीं पता लग रहा है, मुझे तो यहीं पता लग गया कि आप मैं जीत गया करके। तो प्लीज मेरा जो सेटलमेंट है वो यहीं करो। दो अलग अलग बातें, समझ में नहीं आ रहा क्या करें। एफआरए बैंक बोल रही हम नाइन्थ मंथ के एंड में देंगे, राम कहता कि मुझे यहाँ चाहिए, थर्ड मंथ में चाहिए। सवाल ये है कि पैसा कब दिया जाएगा? चालीस हजार दिया जाएगा, इसमें कोई शक की बात नहीं, ये तो कंफर्म हो गया। पर सवाल है कब दिया जाएगा? जिस दिन रेट पता लग गया उस दिन, या फिर लास्ट में। आपका क्या कहना है दोस्तों? एफआरए का सेटलमेंट कब होगा? एफआरए का सेटलमेंट होगा यहाँ सर, लेकिन गलत नहीं लग रहा आपको? मतलब सर यहाँ क्यों सेटलमेंट हो रहा है, बस इतना हमको समझ में नहीं आया। वैसे एफआरए बैंक कोई गलत बात नहीं बोल रही। जब आपको राम, जब आपको पैसे लगेंगे तो हमसे चालीस हजार ले लेना यार, यहाँ क्यों ले रहे हो? और राम का बस इतना कहना है, यहाँ इसलिए ले रहा हूँ क्योंकि मुझे यहाँ रेट पता लग गया। एक्चुअली अब इस पर डिस्प्यूट को सॉल्व कैसे किया गया है? डिस्प्यूट को सॉल्व हुआ और राम ने जो बोला उसी के हिसाब से काम चला, पैसा यहीं दिया जाएगा, लेकिन, लेकिन चालीस हजार नहीं दिया जाएगा, चालीस हजार का प्रेजेंट वैल्यू दिया जाएगा। प्रेजेंट वैल्यू चालीस हजार का प्रेजेंट वैल्यू। ओहो, मतलब दोनों ही खुश। राम अभी आपको पैसे चाहिए क्या? हाँ चलो अभी लो। एफआरए बैंक आप चिंता मत करो, आप चालीस हजार यहाँ देना चाहते थे ना लास्ट में, उसका आप प्रेजेंट वैल्यू निकाल लो और यहाँ पैसे दे दो, बात खत्म। तो मतलब जो सेटलमेंट होता है, सेटलमेंट वो यही होता है जिस दिन रेट पता लगा, लेकिन जो डिफरेंस लिया जाता है वो चालीस हजार जो डिफरेंस है वो डिफरेंस नहीं दिया जाता, डिफरेंस का प्रेजेंट वैल्यू दिया जाता है। और सर डिस्काउंटिंग किस रेट से करेंगे? इस रेट से, जो भी रेट होगा। क्या रेट हुआ? थर्टीन परसेंट, तो थर्टीन परसेंट से डिस्काउंटिंग कर लेंगे, थर्टीन परसेंट से डिस्काउंटिंग कर लेंगे। मतलब सर इसको बोला जाता है रेफरेंस रेट, रेफरेंस रेट। और ये कौन सा है? ये R R, R R reference rate है, ये एफ आर ए रेट है, ठीक।
सर अभी रुक जाओ, धीरे धीरे। It means कि नेट सेटलमेंट अमाउंट ऐसे नहीं आएगा, ये ऐसे आएगा। चालीस हजार का कब दिया जाएगा सर? ये तो दिया जाएगा कहाँ सर? तीन महीने में यहाँ दिया जाएगा। अब कितना दिया जाएगा? चालीस हजार डिवाइडेड कितना percent sir? Thirteen percent, one plus thirteen को क्या बोल सकता हूँ? Point one three into six by twelve. तो चालीस हज़ार divided by point one three into six by twelve plus one, one point zero six five से डिस्काउंटिंग करेंगे। चालीस हज़ार डिवाइडेड बाय चालीस हज़ार divide one point zero six five, तो ये आ गया three seven five five nine रफली। ये पैसा मिलेगा, ठीक। ये पैसा किसको मिल जाएगा सर? ये पैसा मिल जाएगा किसको? राम को। कहाँ मिलेगा? यहाँ मिलेगा। ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। अब राम आपकी मर्जी, आप ये पैसा बैंक में जमा कर दो तो अलग मैटर है, बैंक में जमा करना करोगे, अगर ये पैसा जो दे रहा हूँ आप बैंक में जमा करोगे, एफ आर ए बैंक से लोगे, बैंक में जमा करोगे, बैंक में जमा करोगे और इसको छः महीने तक इन्वेस्ट करोगे तो ये वापस चालीस ही हो जाएगा। मतलब सर बेवकूफ़ी है, पहले इसका प्रेजेंट वैल्यू निकाल रहे हो फिर इसका फ्यूचर वैल्यू निकालना, हाँ आप ऐसा भी कर सकते हो। लेकिन भाई अगर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि कौन किसको पैसा देगा तो सिर्फ सीधी सी बात है, F R A bank Ram को पैसा देगा। कितना कब देगा? थ्री मंथ के एंड में। कितना देगा? चालीस हजार का प्रेजेंट वैल्यू। तो आपको यही दिखाना होता है। ठीक है सर, बहुत लंबा डिस्कशन हुआ। It means क्या हम इस तरह से सॉल्यूशन करते हैं कि इस तरह से सॉल्यूशन नहीं किया जाता। अब लिख सकते हो मैं क्या लिख रहा हूँ। अगर मैं कहूँ क्या फॉर्मूला है, यस, एक फॉर्मूला बना सकते हैं कि चलो बनाते हैं ना। Net settlement amount is equal to, एक फॉर्मूला लिखते हैं, चालीस लाख तो आएगा। चालीस लाख को नोशनल प्रिंसिपल भी बोल सकते हैं कि बोल सकते हैं नेट सेटलमेंट, एन का मतलब नोशनल प्रिंसिपल एन। फिर क्या किया था, तेरह माइनस तेरह माइनस कितना किया था यार, तेरह माइनस किस रेट पे बात हुई थी सर, ग्यारह। तेरह को क्या बोलते हैं, तेरह को सर हम बोल सकते तेरह परसेंट को रेफरेंस रेट, minus forward rate. F R minus R R भी कर सकते हो, प्लस माइनस वो आप संभाल लोगे। और यहाँ क्या जाएगा, डेज, और यहाँ क्या जाएगा, ईयर डिवाइड। सब फॉर्मूला ना लिखे तो भी चल जाएगा, चल जाएगा, वो तो मैं फॉर्मेलिटी पूरी कर रहा हूँ। यहाँ क्या आएगा, one plus reference rate into date year. Sir ये तो हमको वैसे ही समझ में नहीं आया, आप बिना फॉर्मूले के बोलो, बिना फॉर्मूले के। चालीस लाख तेरह परसेंट माइनस ग्यारह परसेंट, पीरियड डेट कितना है, छः महीने, सिक्स बाय ट्वेल्व, ठीक है, divided by, divided by one plus reference rate तेरह, तेरह percent into six by twelve, चालीस लाख इंटू तेरह माइनस ग्यारह into six by twelve, one percent divided by one point zero six five, तो चालीस लाख into one percent divided one point zero six five, तो आंसर आ गया rupees three seven five five eight point six eight. ठीक है जी, तो ये निकालना होता हमें नेट सेटलमेंट अमाउंट। बस पूरा चर्चा का विषय क्या था, पूरी चर्चा का विषय ये था कि सेटलमेंट जो है वो कब होगा, यहाँ होगा कि कहाँ होगा, तो वो तो हमने कर लिया। अब सेटलमेंट आ गया। एक चीज़ और पूछता है, वो करवाना जरूरी है, और वो क्या पूछता है सुनना ध्यान, वो पूछ लेता है कभी-कभी effective rate of interest. Effective rate of interest कैसे निकालें, तो सुनो कि भाई आपको अल्टीमेटली क्या रेट ऑफ इंटरेस्ट पड़ा, जी है, आपने बैंक वाले को कितना इंटरेस्ट दिया, सर दो लाख साठ हजार, ठीक है, तो पहले ये लिख लो, Interest paid to bank चालीस लाख का तेरह percent into six by twelve, तो सर ये गया दो लाख साठ हजार। पर आपको एफ आर ए बैंक से मिला, received from F R A bank. अब सुनना, यहाँ एक दिक्कत है सर। दिक्कत क्या है अब सुनना, ये कब का है सर? ये है नौ महीने बाद जो मेरे पास से जा रहा है, और मेरे पास आ कितना रहा है सर? हमारे पास तो उसका प्रेजेंट वैल्यू आ रहा ना चालीस हजार का, कितना निकाला था हम लोगों ने सर? ये आ रहा है थ्री सेवन फाइव फाइव एट, पर ये पैसा आ कब रहा है? इंपॉर्टेंट है, ये पैसा आ कब रहा है सर? ये पैसा तो यहां आ रहा थ्री सेवन, तो भाई दो लाख साठ हजार में से जो पैसा आ रहा वो माइनस करना पड़ेगा। हाँ बोलो, हाँ। मैं एक्चुअल में क्या निकालना चाहता हूँ? मैं निकालना चाहता हूँ मुझे रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना पड़ा। तो दो लाख साठ हजार जा रहा है, पर जो आ रहा है वो माइनस करना पड़ेगा। पर भाई साहब ये है नाइन मंथ में, और ये कहाँ है? ये यहाँ है थ्री मंथ के एंड में। इसमें से ये कैसे माइनस कर सकते हो? माइनस ही नहीं कर सकते। आईसीएआई ने एक क्वेश्चन में गलती किया है, इसमें से ये माइनस कर दिया, कैसे माइनस कर सकते हो भाई? इसको भी मुझे फ्यूचर तक पहुंचाना पड़ेगा, तभी कंपैरिजन हो सकता है। मेरी बात समझने की कोशिश करना, कैश आउटफ्लो और कैश इनफ्लो एक ही टाइम का होना चाहिए। तो सर माइनस कितना करोगे? माइनस दो लाख साठ हजार में से मुझे चालीस हजार ही माइनस करना पड़ेगा। दो तरीके हैं, या तो सीधा चालीस हजार माइनस कर दो, या तो जो three seven five five zero है उसका फ्यूचर वैल्यू निकाल के माइनस करो, एक ही बात है। ठीक है, फ्यूचर वैल्यू कैसे निकालोगे? जैसे कर रहे थे, इसको वन पॉइंट जीरो सिक्स फाइव से मल्टीप्लाई कर देना। ठीक है, ठीक है सर। अल्टीमेटली मैंने कहा ना सर, ऐसा नहीं कर सकते कि दो लाख साठ हजार का प्रेजेंट वैल्यू तो बेकार की बात है। दो लाख साठ हजार का प्रेजेंट वैल्यू, इसका मतलब बैंक से यहाँ उधार ले रहे हो आप और यहीं के यहीं ब्याज भी चुका रहे हो, ये क्या तरीका हुआ? तो सर इसका, इसको, इसको रियल ऐसे भी हो सकता कि यार हमको मिला three seven five five zero और उसको फिर हमने इन्वेस्ट कर दिया। अगर इन्वेस्ट कर दिया, मैं मान के चल रहा हूँ बोरिंग और डिपॉजिट रेट एक ही है और दिमाग मत चलाना, तो इन्वेस्ट कर दिया, इन्वेस्ट कर दिया तो जो three seven five five zero है वो छह महीने बाद वापस चालीस हजार हो गया। ठीक, ठीक है सर।
तो सर हम क्या करें, वैसे तो सीधा माइनस कर दो चालीस हज़ार, या कुछ बच्चों को हजम नहीं हो रहा तो ऐसे कर लो, three seven five five eight point six eight into one point zero six five, दोनों को उसी पॉइंट पे पहुंचा दिया, three seven five five eight point six eight into one point zero six five. तो सर ये वापस चालीस हज़ार ही तो होगा। यस, ये एफ आर ए बैंक से मिला, तो नेट मुझे कितना पड़ा, दो लाख, सर दो लाख बीस हज़ार पड़ा। इफेक्टिव रेट ऑफ इंटरेस्ट दो लाख बीस हजार है डिवाइडेड बाय चालीस लाख पर इंटू हंड्रेड पर यह है छः महीने का इंटरेस्ट, तो बारह पर एनम बेसिस पे दिखाना पड़ता है। दो लाख बीस हज़ार डिवाइडेड बाय चालीस लाख इंटू हंड्रेड इंटू बारह बाय छः, तो sir effective rate of interest हो गया ग्यारह परसेंट। अगर पूछेगा तो ये हमको इस तरह से निकालना पड़ता है, ठीक है जी। मेरे ख्याल से काफ़ी कुछ बातें समझ में आ गई हैं आपके, ठीक। ये पूछेगा तो बताएंगे, हमारे जो एग्जाम्पल में ये दोनों ही चीज़ें पूछा था। अगर बोल रहा है इफेक्ट ऑन एफ आर ए तो नेट सेटलमेंट अमाउंट बताएगा, अगर बोलेगा इफेक्टिव रेट ऑफ इंटरेस्ट तो हमें यहाँ इस पीरियड का आपको कैश फ्लो निकाल कर रेट ऑफ इंटरेस्ट, और कोई शक की बात नहीं है कि रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना परसेंट आएगा, ग्यारह ही परसेंट आएगा, ग्यारह परसेंट ही तो आएगा। ठीक है सर, तो सर सीधा ग्यारह लिख देते ना, हाँ नंबर भी वैसे ही मिलेंगे, ऐसी बात करते हो गया कि सर यस केस वन खत्म, पता नहीं आज क्वेश्चन हो गया कि नहीं। अब आते केस टू, अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना हो जाए आठ परसेंट, अब टाइम नहीं लगेगा समझाने में। अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना आठ परसेंट, अब कौन किसको देगा, तो सबसे पहले क्या कर ले, इफेक्ट ऑन एफ आर ए। अब मैं टाइम नहीं लगाऊंगा, ठीक है। इफेक्ट ऑन एफ आर ए, तो बोलो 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 क्या हुआ? आठ परसेंट, ग्यारह से आठ आपका कौन सा पोजीशन था? बाई किया था F R A long position, तो यहाँ Ram will pay to F R A bank, Ram will pay to F R A bank, ठीक। नेट सेटलमेंट अमाउंट, फॉर्मूला नहीं लगा रहा हूँ, नेट सेटलमेंट अमाउंट बोलो कितना रुपए सर? नोशनल प्रिंसिपल है चालीस लाख, रेट अभी कितना हो गया? आठ परसेंट, तो सर ग्यारह माइनस आठ, ग्यारह परसेंट माइनस आठ percent into six by twelve, ठीक, डिवाइडेड फैक्टर क्या हो जाएगा? ग्यारह, आठ परसेंट का जो भी रेफरेंस रेट है, जो अभी रेट हुआ उसका फैक्टर आठ परसेंट का, तो sir one plus eight into six by twelve, eight percent is, तो कर लेते हैं चालीस लाख दो यानी ग्यारह माइनस आठ into six by twelve, one point five percent, तो चालीस लाख का one point five percent divided by आठ into six by twelve divided by hundred plus one, one point zero four four, तो चालीस लाख into one point five percent divided by one point zero four, answer आ गया rupees five seven six nine two approx, point three one भी लिख दीजिए। अब मुझे क्या ज़्यादा समझाने की ज़रूरत है? नहीं, एक बार समझाने में टाइम लगता है, उसके बाद कुछ नहीं। सर अब क्या आ जाएगा इफेक्टिव रेट ऑफ इंटरेस्ट? सबसे पहले paid to bank, interest paid to bank, sir चालीस लाख का रेट क्या हो गया? आठ percent into six by twelve, एक लाख साठ हज़ार। और paid to F R A bank five seven six nine two, ये बैंक से उठाया होगा आपने, समझ रहे हो ना। एफ आर ए बैंक को सेटलमेंट कब कर रहे हो सर? एफ आर ए बैंक को जो सेटलमेंट होगा वो यहाँ होगा, यहाँ। तो यहाँ जो फिफ्टी सेवन थाउजेंड पे करना पड़ेगा ना, वो बैंक से उधार लेकर ही पे करना पड़ेगा। तो भाई बैंक वाले से अब दो टाइप का पैसा उधार ले लिया होगा आपने, कौन सा, जो मुझको लग रहा है चालीस लाख और जो मुझको और लगा फिफ्टी सेवन थाउजेंड, वो दोनों पैसा उधार लिया होगा आपने। उसका भी फ्यूचर वैल्यू निकाल लेते हैं, future value into one point zero four कर लेता हूँ। तो सर साठ हज़ार हो गए। ये दोनों पैसा जा रहा है, दोनों का टोटल मार लो, तो दोनों का टोटल हो गया दो लाख बीस हज़ार। इफेक्टिव रेट दो लाख बीस हज़ार देना पड़ रहा है, कितने पे, चालीस लाख पे, into hundred into twelve by six. Answer कितना आएगा, ग्यारह परसेंट ही आना है, कोई बात ही नहीं। ये कम पूछता है ये वाला पार्ट, ये वाला पार्ट, पार्ट ज़्यादा पूछता है। ठीक है, ठीक है सर। तो पहला एग्जाम्पल जो किया, क्योंकि समझते हुए काम किया इसलिए टाइम ज़्यादा लगा, अब टाइम ज़्यादा नहीं लगेगा। तो चलो आओ जल्दी जल्दी एक दो एग्जाम, एक एग्जाम्पल और है और एक क्वेश्चन बना लेते हैं, बाकी फिर अगले क्लास में। एग्जाम्पल नंबर टू कर लेते हैं। क्या लिखा है, लिखा mister Shyam, mister Shyam, mister Shyam, mister Shyam इस बार लिखा वांट्स टू इन्वेस्ट, इन्वेस्ट करना चाहते हैं, इन्वेस्ट, कॉन्ट्रैक्ट टू इन्वेस्ट, ठीक है, मतलब कम रेट पे पचास लाख, कब, after six month, F R A six month, तीन महीने के लिए, इंटू नौ तो बनाने लगे, छः महीने बाद तीन महीने के लिए। अगर मैं इसको लिखने की कोशिश करूं तो ऐसे हो सकता, ये हो गया ज़ीरो, ये हो गया छः और ये हो गया नौ। ठीक है सर, कितने परसेंट पे, बोले F R A six into nine, six into nine सही लिखा है, आठ परसेंट दस परसेंट। इसका मतलब सर हमें इन्वेस्ट करना है, इन्वेस्ट तो हम सेल करेंगे एफ आर ए, सेल करेंगे तो बैंक बाई करेगा तो सस्ते में करेगा सर आठ परसेंट, यस। तो इन्वेस्ट करना मतलब कॉन्ट्रैक्ट टू इन्वेस्ट का मतलब सेल एफ आर ए बोल सकते हो। तो Ram sell F R A three into nine कितने परसेंट पे? आठ परसेंट पे, मतलब आठ परसेंट से कम होगा तो फायदा। इन्वेस्ट करना चाहते हैं ना तो हम यही चाहते हैं कि यार रेट कम ना हो जाए, रेट कम भी हो जाए तो हमें कहीं और से कंपनसेशन मिल जाए। तो आठ परसेंट से कम होगा तो राम को फायदा, आठ परसेंट से ज्यादा होगा तो एफ आर ए बैंक को फायदा। ठीक, कैलकुलेट इफेक्ट ऑन एफ आर ए, ठीक है, और effective rate of interest if after three month for six month, after three month for six month, ये गलत हो गया है, ये गलत लैंग्वेज गलत है, after six month for three month, आपकी बुक में मैं सुधरवा दूँगा, ठीक, आप चिंता मत करो। After six month for three, छः महीने बाद तीन महीने के लिए अगर रेट हो जाए पाँच परसेंट, अगर पाँच परसेंट होगा तो एफ आर ए बैंक किसको देगा? राम को देगा। अगर नौ परसेंट हो जाए तो, तो राम एफ आर ए बैंक को देगा। हो गया सर, हो गया, वाह, चलो तो सर करे क्या, कुछ ज्यादा समझने का है क्या? नहीं सर, होमवर्क दो ना, नहीं होमवर्क, एग्जाम्पल होमवर्क नहीं, होमवर्क दूँगा पक्का दूँगा। पहला रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना ले लेते हैं, इधर गया भाई क्वेश्चन। पहला रेट ऑफ इंटरेस्ट पाँच percent, case number one, rate of interest is equal to five percent. सबसे पहले इफेक्ट ऑन एफ आर ए, तो लिखे कौन किसको देगा, F R A bank, Ram, rate कम होगा ना, F R A bank will pay to कितना रुपए, net settlement amount, net settlement amount कितना था, पचास लाख का तीन परसेंट, पचास lakh into eight percent minus five percent into into important है अभी। सेटलमेंट कब होने वाला है? यहाँ यहाँ कितना? तीन महीने का, तीन महीने का ही तो होगा। यस सर, तीन महीने के लिए तो उधार ले रहे हैं ना sir. Three by twelve divided by one plus reference rate है पाँच, पाँच percent into three by twelve, ठीक है। तो eight minus five into three by twelve, point seven five percent, तो पचास lakh into point seven five percent, पाँच into three by twelve divided by hundred plus one, सीधा लिख रहा हूँ one point zero one two five final. पचास lakh into point seven five percent divided by one point zero one two five, तो ये आ गया three six five eight five point three six, ठीक है, ठीक है सर। दूसरा क्या हो जाएगा? दूसरा इफेक्ट ऑन एफ आर ए हो गया, यस सर। दूसरा हो जाएगा effective rate of interest, effective rate of interest, effective rate of interest मतलब सबसे पहले रिसीव हो रहा है इंटरेस्ट, तो रिसीव इन्वेस्टमेंट करने पे इंटरेस्ट रिसीव्ड होगा, इंटरेस्ट रिसीव्ड फ्रॉम बैंक पचास लाख का पाँच परसेंट इंटरेस्ट मिलेगा, और इन्वेस्टमेंट कितने महीने के लिए कर रहे हैं? तीन महीने के लिए। तो sir sixty two five hundred हमको मिलेगा। और received from F R A bank, received from F R A bank कितना? Three six five eight five point three six, इसका future value one point zero one two five, three six five eight five point three six into one point zero one two five, तो ये गलत हो गया क्या?
Three six five eight five point three six into one point zero two five, one two five sorry, कहीं गड़बड़ है। पाँच into three by twelve plus one, पाँच इंटू थ्री बाई ट्वेल्व, पाँच divided by hundred into three by twelve plus one, one point zero one two five, ठीक है। तो आठ माइनस पाँच into three by twelve, point seven five percent, तो पचास लाख into point seven five percent divided one point zero one two five, ये गलत है, वही तो मैं सोच रहा हूँ कहीं गड़बड़ हुआ। तो ये आ रहा है three seven zero three seven, three seven zero three seven into one point zero one two five, तो ये आ गया thirty seven four, thirty seven five hundred. तो टोटल हमें कितना आ गया, thirty seven five hundred plus sixty two, sixty two five hundred, तो ये आ गया एक लाख। इफेक्टिव रेट एक लाख डिवाइडेड बाय कितने का लोन है, पचास लाख इंटू हंड्रेड, पर ये कितने पीरियड का है सर, ये है तीन महीने का, तो बारह महीने का कितना, एक लाख डिवाइडेड बाय पचास lakh into hundred into twelve by three, तो आंसर कितना है सर, आंसर आठ परसेंट ही आना था, आठ परसेंट ही आएगा। आईसीएआई ने गलती क्या किया है, एक क्वेश्चन आया था एग्जाम में, मैं ब्रेक के बाद जरूर डिस्कस करूंगा। ये वाला जो फिगर है ना, ये यही माइनस कर दिया, गलत है। आप कैसे कर सकते हो ये और इसमें अंतर है ना भाई। खैर सर आगे चले गया, break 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 break, रुक जाओ रुक जाओ, बस एक काम और बचा हुआ है। वैसे टाइम हो गया कि टाइम है अभी पाँच मिनट है, पर हम अगर केस नंबर टू कर लें, अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना हो जाए नाइन परसेंट, पहला क्या आएगा, effect on F R A.
अब कौन किसको देगा? आपका डाउन साइड बैटिंग था, है ना, सेल किया है आपने, एफ आर ए सेल किया है, डाउन साइड बैटिंग है, रेट बढ़ गया, कितने का था? आठ, आठ था ना, आठ से नौ हो गया। तो राम विल पे, राम ने श्याम होगा, आप नाम देख लेना अपने हिसाब से, मैंने वहाँ राम लिखवा दिया शायद, नहीं यहाँ, अच्छा यहाँ राम की जगह श्याम वाला क्वेश्चन है क्या? सर नाम में क्या रखा है सर? हम्म, कुछ बच्चों को नाम में भी दिक्कत होती है ना, इसलिए। ठीक है सर, श्याम। अब यहाँ क्या होगा? Shyam will pay to F R A bank, Shyam will pay to F R A bank. Net settlement amount, net settlement amount कितना सर? पचास लाख इंटू नौ हो गया, तो नौ minus nine percent minus eight percent into three by twelve divided by one plus कितना परसेंट हो गया यहाँ? नौ परसेंट, नौ परसेंट इंटू थ्री बाई ट्वेल्व, तो nine minus eight into three by twelve, point two five percent, तो पचास लाख into point two, point two five percent divided by present value factor कितना आएगा? Nine into three by twelve divided by hundred plus one, one point zero two two five. तो पचास लाख into point two five percent divided by one point zero two two five, answer आ गया one two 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 four point nine four. ठीक, दूसरा और कर ही लेते हैं, effective rate of interest, effective rate of interest. तो इंटरेस्ट पहले तो इंटरेस्ट रिसीव्ड फ्रॉम बैंक, पचास लाख का नौ परसेंट तीन महीने का, और paid to F R A bank one two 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 four point nine four, इसका फ्यूचर वैल्यू one point zero two two five, तो पचास लाख into nine percent into three by twelve, sir ये हो गया एक लाख बारह हज़ार पाँच सौ। One two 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 four point nine four into one point zero two two five, तो ये बारह हज़ार पाँच सौ पर ये पैड हो रहा है, तो नेट कितना हो गया, तो नेट तो एक लाख हो गया। फाइनली इफेक्टिव रेट क्या आएगा, एक लाख देना पड़ रहा है कितने पे, पचास लाख परसेंटेज में लाना इंटू हंड्रेड, ये है तीन महीने का तो बारह महीने का, और कोई दिक्कत की बात नहीं, आंसर कितना आ जाएगा एटी परसेंटेज। ठीक है, ठीक है। मैंने कहा एक क्वेश्चन है सजेस्टेड का, जो इन्होंने यहाँ जो माइनस किया ना वो बारह हज़ार दो सौ चौबीस रुपये माइनस करके रेट निकाला, तो रेट आठ परसेंट नहीं आएगा, कुछ और ही आएगा। मैं क-, ब्रेक के बाद बता दूंगा कि वो क्वेश्चन है, वो मेरी नज़र में गलत है, पर फिर भी किसी को ऐसा लगता नहीं हमको आई सी ए आई ही फॉलो करना चाहिए, गलत, वो पूरी तरह से गलत है भाई, उसको कैसे सही बोले। पर कुछ लोग बोलते नहीं गलत ही सही पर करना ही है। देखो जहाँ मुझे करना है ऐसा लगता है ना तो मैं आपको पक्का करके कर लो भाई, ज़्यादा अच्छा है। पर जो पूरी तरह से गलत है उसके लिए तो मेरा ज़मीर गवाही नहीं देता। फिर भी आपकी मर्जी, आपको वैसे करना हो तो कर लीजिए। ब्रेक ले लेते हैं, ब्रेक के बाद एक आध क्वेश्चन करेंगे, होमवर्क करेंगे, F R F R arbitrager भी स्टार्ट करेंगे। ये F R F R hedging इतना ही है और कुछ नहीं है, क्वेश्चन जरूर करवा रहा हूँ मैं, ठीक है। ब्रेक है जी।